खंबा गयनी आज की डेले टिप का टॉपिक है आप सबकी रिकमेंडेशन्स पर बेस्ट हैं हमारे जो वरकिंग प्रोफेशनल्स हैं जो हमारे घर पे मदर्स हैं जिनको बेबी को संभालना होता है वो टाइम मैनेजमेंट कैसे करें कैसे एक्जाम को क्रैक करें कम से कम टाइम के अंदर देखें होता क्या है हमारे साथ हम सब बड़े खुश होते है जब कोई नया फ्रेंट दोस्त मिलता है जब कोई पडोस में नया दोस्त आता है पहले दो दिन हम बड़ा खुश रहते तीसरे दिन क्या होता है यह scenario आरे यार यह तो घर पे रैटके पड़ती है इसक तैयारी कर रहे हैं, कुछ समझ में आया हमें करना क्या है? हमें ये सोचना छोड़ना होगा, क्यों? क्योंकि हम सब के लिए every second counts, every second counts means every second counts, हम ये सोचना अफोर्ड नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, अब बात करते हैं हमारे पास कितने घंटे होते हैं, वीग डेस की बात करूं तो चार घंटे होते हैं ऐसे में क्या कर सकते हैं स्मार्ट हार्डवर कर सकते हैं 3P प्रिंसिपल अपना सकते हैं और सबसे ज़्यादा यूटिलाइज करेंगे वीकेंड्स को वीकेंड्स हमारे लिए चाबी है एक मतलब बिल्कुल ये समझ लो कि बंद ताले की चाबी है जिसमें हमारी सबसे ज़्यादा पढ़ाई होने वाली है 3P प्रिंसिपल क्या है पहला प्रिंसिपल है prioritize your task हमें ये देखना है कौन सा काम सबसे ज़्यादा important है कौन सा काम सबसे कम important है तो इसके लिए आप अपने काम को चार पार्ट्स में डिवाइड करें, वो काम जो अर्जिंट भी है, इंपोर्टेंट भी है, जैसे ओफिस जाना, आपको जाना ही होगा, ये काम करना ही है, तो do it now, उसको अभी कर लो, कुछ काम ऐसे हैं जो अर्जिंट है, लेकिन इंपोर्टेंट नहीं है, तो उसको किसी औ और को हैंड ओवर कर दो, अगर कर सकते हो तो, तीसरा, कुछ काम इंपोर्टेंट तो है, लेकिन अर्जिंट नहीं है, जरूरी नहीं है, तो उसके लिए प्लैनिंग करो, उसको थोड़ा टाला जा सकते हैं, कि ये काम हम कब करेंगे, और कुछ काम ऐसे हैं, जो ना इंपोर हाई के लिए यूटिलाइज करो, दूसरा प्रिंसिपल है, परिट्टो प्रिंसिपल, मतलब वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए 20% एफर्ट्स हमें डालने होंगे, जिससे 80% रिजल्ट आए, ऐसा कैसे कर सकते हैं, वो एफर्ट्स कौन से चीज़ें होंगी 20%, आप एक सब अबजिक्ट्स को और अपनी बुक लिस्ट को, फिल्टर कर लें कि मुझे कम से कम पढ़के, ज्यादा से ज्यादा मार्क्स लाने है, आपको कॉंटेंट मिल जाएगा, आपका काम क्या रह जाएगा, रिवीजिन करना, और MCQs प्रेक्टिस करना, तो 20% पे ज्यादा फोकस क करके, हम लोग 80% रिजल्ट ला सकते हैं, फिल्टर करो, कम से कम, एक करेंट अफेर्स के लिए जरूरी तो नहीं है, कि हमें 10 मैगजिन पढ़नी है, हमारा काम 2 मैगजिन पढ़के भी चल सकता है, तो ये चीज़ करनी है, ठीक है, तीसरा प्रिंसिपल है, पोमोडोरो प्रि 5 मिनिट का ब्रेक 25 मिनिट पड़ना है, फिर 5 मिनिट का ब्रेक इस तरहां से करते करते, जब आपका एक घंटा या सवा घंटा हो जाता है, उसके बाद 15 मिनिट का लोग ब्रेक लेना है, ये कर के देखो, TRIED AND TESTED मैथट है, वरक आउट करते हैं, इसमें चेंजिस क्या कर स social media, whatsapp, facebook उसको बार-बार check करना, छोड़ दो working professionals को छोड़ना ही होगा सबसे पहले सबसे मुश्किल काम कर लो, उससे हमारा confidence बढ़ेगा, हम काफी relaxed रहेंगे, उसके बाद वाले कामों को जल्दी-जल्दी कर पाएंगे, और don't skip, अगर मान लो किसे दिन office से late हो गए, रात को एक घंटा करने का time नहीं है आपके पास, आपको बहुत नीदार ही है, ठक गए हो, आप सोच रो कि अब तो मेरा time complete हो गया, अब नहीं मैं पढ़ सकता तो एक घंटा नहीं पढ़ सकते तो क्या हुआ, 15 मिनिट तो पढ़ो skip मत करो, 15 मिनिट पढ़ो वो आपको एक moral देगा confidence देगा, आपकी तयारी सही दिशा में जाएगी, हम लोग skip करना afford नहीं कर सकते weekly targets बनाओ daily goal card बनाओ, एक दिन में कोई जरुरत नहीं है, जादा subject करने की आप एक ही subject रखो एक या maximum दो subjects, दो-दो time को utilize करना शुरू कर दो every second counts, tip कैसी लगी, आप सब मुझे बताएंगे जरूर मेरे बारे में सब जानते हैं, RAS prelims mains को crack करने का experience है utilize करेंगे, unacademy plus पे, taruna live मेरा referral code है इसको use कीजिएगा, 10% discount के लिए, और daily मेरा session होता है, साड़े 7 बजए YouTube पे, आप सब भी पधारिएगा मेरा Facebook page है, मेरा contact number है मुझसे बात कर सकते हैं और last में, please like, subscribe share करना मत भूलिएगा, आपके शब मेरे लिए बहुत important है आप सब अपने comment जरूर दीजेगा, कल मिलूंगी नई daily tip के साथ, तब तक आप सब को मेरे घणी घणी राम राम